ये, ये लोग बंदी थे पिछले चौदह महीने से शायद बंद हैं, चौदह महीने से वहां कतर में थे। अचानक फांसी की सजा देने के इसका क्या था? ये भारत पर दबाव बनाना चाह रहा और वो, ये है वाया चाइना का खेल कि भारत पर दबाव बनाओ ताकि भारत इजराइल का समर्थन न करे। तो किसी गलतफहमी में कतर जी रहा, उससे ज्यादा गलतफहमी में वो शी जिनपिंग जी रहा है और उससे ज्यादा वो जी रहे हैं जो कतर को अपना बाप दादा मानते हैं, हमारे बाप दादों का देश है और फिलिस्तीन और गाजा हमारे बाप दादों का देश है। इंतजार करिए, देखने लायक इसका परिणाम मिलेगा आपको। मुझको पूर्ण विश्वास है कि जो युद्धग्रस्त यमन से जाके तीस तीस हजार भारतीयों को निकाल लाते हैं, वो इराक में जहां आईएसआई का नंगा आईएस आईएसआईएस का नंगा नाच हो रहा था, वहां से सैकड़ों हजारों हिंदुस्तानियों को निकाल लाई मोदी सरकार। तो पाकिस्तान दांत किटकिटा के रह गया, कुलभूषण जाधव को फांसी वो आज तक नहीं दे पाया है। तो वो कतर के सामने घुटने टेकेगी। वो खैराती बलात्कारी पांडे का भाई इस तरह से प्रवचन दे रहा था जैसे मोदी ने घुटने टेक दिए। मोदी घुटने टेकेंगे, तुम्हारे मुंह पे टेकेंगे, तुम्हारे जबड़े पे टेकेंगे। जब जब वो घुटने टेकेंगे तो उन घुटनों के नीचे तुम्हारा जबड़ा होगा खैराती कुमार। इंतजार करो, इसका परिणाम अभी आने दो। लेकिन मनीष जी, मैंने बताया कि मुझको कतई वो लेके कोई आशंका नहीं है, पूर्ण विश्वास है कि इसमें बहुत बढ़िया परिणाम आपको सामने आएगा, इंतजार करिए। और दूसरा मनीष जी, ये दर, दर्शकों से मैं कहना चाहूंगा कि आप तीन चीजें, इन तीन बिंदुओं पर ध्यान रखिए। इन इन खैरातियों के उकसाने पर आइए, ये जो लठैत घूम रहे हैं उनके कहने पे कि आजाद भारत के इतिहास में इतना सर्वश्रेष्ठ प्रधानमंत्री इस समय है देश की प्रधानमंत्री की कुर्सी पे, सर्वश्रेष्ठ विदेश मंत्री है पिछले छिहत्तर सतहत्तर साल का, और सर्वश्रेष्ठ राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार एनएसए अजीत डोभाल। मतलब जो तीन जिन तीन लोगों की सर्वाधिक महत्वपूर्ण भूमिका इस पूरे प्रकरण में होगी, वो पिछले सतहत्तर साल के सर्वश्रेष्ठ हैं आज इस समय आपके पास। तो फिर उन पर विश्वास करिए, उन पर जबरदस्ती का प्रपंच करने की कोई जरूरत या आशंका पालने की कोई जरूरत नहीं है। और मैं मुझको लग रहा है कि शुभ ही होगा, जो कुछ होगा वो शुभ होगा।